Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप जावास्क्रिप्ट की मदद से किसी भी एचटीएमएल में लिखे हुए टेबल के रोज़ को हम कैसे काउंट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं वही बताने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको कोड समझा दूं। एक छोटा सा यहाँ पे कोड मैंने लिख रखा है जिसमें एक मैंने टेबल बना रखा है। टेबल में कुछ रो है और उसके अंदर कुछ डेटा है। ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास है एक दो तीन चार पाँच, पाँच रो है जिसके अंदर हमारे ये डेटा इंसर्टेड है। ठीक है, और यहाँ पे मैंने एक चेक नाम का एक बटन दे रखा है जिससे कि मैं काउंट करके देखूँगा। अभी तो हम यहाँ पे मैनुअल हम काउंट कर सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच, हम देख सकते हैं पाँच रो है इसके अंदर। लेकिन इसे जावास्क्रिप्ट की मदद से प्रोग्रामेटिकली हम इसे कैसे गेट कर सकते हैं इसकी वैल्यू को, जिससे कि आगे हम और भी कुछ ज़्यादा अगर कुछ हमें प्रोग्राम लिखना हो जो कि इस नंबर ऑफ़ रोज़ के ऊपर डिपेंड करता हो, तो हम यहाँ से पहले इसकी वैल्यू गेट करेंगे, फिर आगे हम उस नंबर को या उस काउंटिंग को आगे हम प्रोसेस करेंगे। तो कभी-कभी हमें ज़रूरत पड़ जाता है जिससे कि हमें देखना पड़ता है कि इसका रो कितने हैं, उसके हिसाब से हमें आगे प्रोग्राम में कोड करना होता है। ठीक है, आप लंबे प्रोजेक्ट बनाएंगे तो आपको समझ में आएगा। तो अभी सिंपल सा आप समझ लीजिए कि हम इसके रोज़ को कैसे काउंट करते हैं। तो सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक बटन बना रखा है। बटन में मैं एक फंक्शन बनाता हूँ, टेस्ट नाम का फंक्शन। और जावास्क्रिप्ट हम कहीं भी लिख सकते हैं, आप बॉडी टैग में भी लिख सकते हैं या फिर बॉडी के बाहर एचटीएमएल के अंदर भी आप लिख सकते हैं। तो मैं एचटीएमएल के अंदर ही लिखता हूँ। स्क्रिप्ट लिखने के लिए यहाँ पे स्क्रिप्ट टैग के अंदर आपको लिखना होगा जावास्क्रिप्ट। ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले मैं एक फंक्शन बना लेता हूँ। फंक्शन टेस्ट नाम का हमने कॉल कर रखा है वहाँ पे, तो टेक्स्ट नाम का ही हम यहाँ पे फंक्शन बनाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि ये हमें गेट करना है। सबसे पहले इसे हम टारगेट करेंगे। माई टेबल के नाम से टेबल बना हुआ है जिसकी आईडी है माई टेबल। ये कुछ भी हो सकता है, आप यहाँ पे माई डेटा भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे क्या करते हैं हम, यहाँ पे एक वेरिएबल बनाते हैं। ठीक है, वेरिएबल बनाते हैं काउंटर के नाम से। यहाँ पे हम देते हैं document dot get element by ID, और आईडी हम क्या देंगे, यहाँ पे जो हमारा ये है माई डेटा है, तो इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ।
माई डेटा और यहाँ पे डॉट करना है और यहाँ पे लिखना है रोज़, फिर यहाँ पे L E N G T H length. इससे क्या होगा कि हमारे अंदर जितना भी रो होगा ना, इस डेटा, इस टेबल के अंदर जितने भी रोज़ होंगे उसका लेंथ हमें इसमें आके सेव कर देगा। अब हमें इसे चाहिए होगा तो उसके लिए हम अलर्ट में ले लेते हैं इसकी वैल्यू। आप अलर्ट में भी ले सकते हैं या कहीं पेज पे भी डिस्प्ले करवा सकते हैं। तो पहले मैं अलर्ट में दिखाता हूँ, फिर मैं इसे पेज पे भी डिस्प्ले करके दिखाता हूँ। तो अलर्ट में मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, काउंटर। ओके, अब जैसे ही मैं चेक पे क्लिक करूँगा तो ये काउंट करके हमें दिखाएगा one two three four five, five दिखाएगा। देख सकते हैं फाइव आ गया। अब इस फाइव को हम आगे कहीं भी प्रोसेस कर सकते हैं फर्दर बनाने के लिए। हम इसमें कुछ भी लॉजिक लगा सकते हैं। अगर ये टेबल हमारे पास फाइव हो तो ये कोड रन हो, छः हो तो ये ये कोड रन हो, या इससे ज़्यादा हो तो ये कोड रन हो, यानी कि बहुत सारे लॉजिक हम इसके अंदर लगा सकते हैं। तो देख सकते हैं अभी मैंने क्या करा है कि ये अलर्ट के अंदर मैंने दिया है तो वहाँ पे शो हो रहा है। ठीक है, मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे दिखे ये नंबर जो है, नंबर ऑफ़ रोज़ यहाँ पे दिखाई दे। तो नंबर ऑफ़ रोज़ यहाँ दिखाने के लिए हम यहाँ पे एक बी आर टैग देंगे जिससे कि थोड़ा सा स्पेस बन जाएगा। अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ एच वन के अंदर रिज़ल्ट मैं लिख देता हूँ, ठीक है, और इसके अंदर ही मैं देता हूँ एक स्पैन टैग। इसकी आईडी मैं दे देता हूँ आईडी इक्वल टू रिज़ल्ट। ठीक है, अब यहाँ पे रिज़ल्ट हमारा यहाँ पे शो होगा। जो फाइव यहाँ पे मैंने दे रखा है वो फाइव अब हमें यहाँ पे दिखाई देगा। ठीक है, तो अलर्ट को मैं यहाँ पे कमेंट कर देता हूँ। अलर्ट में डिस्प्ले करवाना बहुत आसान होता है, इसमें थोड़ा सा लेंदी प्रोसेस है। तो फिर से यहाँ पे मैं लिखता हूँ document dot get element by ID. ID हमारा क्या है, रिज़ल्ट, और रिज़ल्ट के अंदर हम यहाँ पे डॉट इनर HTML करेंगे। Inner H T M L equal to counter. Counter क्या है, काउंटर में हमारा ये नंबर ऑफ लेंथ मतलब नंबर ऑफ रोज़ है इसके अंदर। ठीक है, अब मैं इसे करता हूँ चेक, देख सकते हैं चेक जैसे ही मैंने किया यहाँ पे फाइव हमारा लिख के आ गया। तो ये कहाँ से आया, मैंने इसकी इनर HTML में मैंने काउंटर को लिख दिया। देख सकते हैं रिजल्ट के अंदर मैंने ये लिख दिया।
तो बहुत ही आसानी से आपने देखा कैसे हम किसी भी टेबल के रो को हम गेट कर सकते हैं। अब मैं इसमें नंबर ऑफ़ रोज़ को जो है ना घटा बढ़ा के भी मैं दिखा देता हूँ, जिससे कि आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहले मैं इसे एक डिलीट करता हूँ और फिर चेक करता हूँ, देख सकते हैं चार आया। अब मैं यहाँ पे मैं बढ़ा देता हूँ, पाँच छः सात आठ, ठीक है, देख सकते हैं आठ हो गया। अब मैं यहाँ पे चेक करता हूँ तो देख सकते हैं आठ आ रहा है, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आया होगा। अगर ये कोड आपको चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.